नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल avi008 पे। भाई अपने सामने जो गाड़ी रहने वाली है प्रीमियम सेगमेंट की रहने वाली है और ये है आपकी टोयोटा की Glanza. लुक देखो आप कितना क्लासिक लग रहा है। सामने ये कार्बन फाइबर का जो डिज़ाइन है ना, ओ भाई क्या गजब लगता है। नॉर्मल बलेनो जो है उससे अगर कंपेयर करोगे तो उसका फ्रंट का लुक काफ़ी ही प्रीमियम लगता है। गाड़ी वो भी प्रीमियम है और गाड़ी लगभग दोनों ही हूबहू सेम ही है, बस फ़र्क क्या आ जाता है, यहाँ पे आपको टोयोटा की बैजिंग मिल जाती है और टोयोटा के साथ आपको एक्सटेंडेड वारंटी मिल जाती है, जो वहाँ पे दो साल की मिलती है, यहाँ पे आपको तीन साल की वारंटी मिलती है। और एक्सटेंडेड वारंटी जो है ना वो इस समय डिस्काउंट में मिल रही है, मतलब पाँच साल तक की वारंटी मिल जाएगी। वो कैसे मिल जाएगी यार, वो सिर्फ मिलेगी आपको ओल्ड स्टॉक पे। अगर वो कोई लेना चाहता है और कहीं पे ओल्ड स्टॉक है तो काफ़ी अच्छे बेनिफिट मिल जाते हैं। जैसे कि मेरे सामने ये है, ये आप नए स्टॉक में भी ले सकते हो, ओल्ड स्टॉक में भी ले सकते हो, क्योंकि अभी ओल्ड स्टॉक थोड़ा सा यहाँ पे है। तो भाई अगर कोई ओल्ड स्टॉक लेना चाहता है तो उसके लिए एक रेफरेंस वीडियो हो जाएगी, क्योंकि लगभग लगभग पैंतीस हज़ार रुपये तक के डिस्काउंट्स हैं, प्लस एडिशनल और भी हैं जैसे कि एसेसरीज वाले डिस्काउंट। तो मोटा मोटा कहीं ना कहीं ना जब आप सारे डिस्काउंट्स मिला लोगे तो साठ हज़ार रुपये तक के डिस्काउंट्स इस पर आपको Glanza पे मिल जाएंगे। मैं आपको बता देता हूँ, ये इसका जी वेरिएंट है, ये सेकंड टॉप वेरिएंट है। इसके अंदर वो सब चीज़ें मिल जाती हैं जो बढ़िया रहती हैं। और दूसरी बात सबसे अच्छी क्या मिलती है, जब आप जीटा वेरिएंट में जाते हो मारुति में, तो वहाँ पे आपको सिल्वर वाले व्हील्स मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको डायमंड कट एलॉय मिलते हैं। यार ये देखने में ना काफ़ी प्यारे लगते हैं कंपैरेटिवली नॉर्मल एलॉय व्हील के। अब चलो ये जी वेरिएंट है इसका, जो सेकंड टॉप रहेगा, ये ऑटोमेटिक के अंदर है। इसकी कीमत की अगर बात करेंगे ना तो ये एक्स शोरूम कॉस्ट करता है आपको नौ लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये का, और ऑन रोड की बात करोगे तो दस लाख अट्ठावन हज़ार रुपये का पड़ेगा ये। लेकिन जैसे कि मैंने बताया, अगर कोई 23 वाला मॉडल लेता है तो उसको डिस्काउंट्स मिल जाएंगे, और 24 वाला मॉडल लेता है तो उस पर ज़्यादा से ज़्यादा दस पंद्रह हज़ार रुपये तक के डिस्काउंट्स हैं। लेकिन पुराने वाले पे अगर कोई लेना चाहता है तो भाई बेनिफिट्स यार ले सकता है, मतलब सीरियसली काफ़ी अच्छी डील हो जाएगी। चलो अब देखते हैं इसमें हमें क्या कुछ मिल जाता है। बाकी एज सच वैसे कोई चेंज नहीं है कि पुराने में नए में कोई चेंज होता है या तेईस में चौबीस में कोई चेंज हो जाएगा, कोई भी चेंज नहीं होता है, बस साल चेंज हो जाता है, that's it, उतना ही होता है। तो ये रहेगा इसका फ्रंट का लुक। यहाँ पर टोयोटा का लोगो मिल जाएगा और बिल्कुल स्लीक सी आपको क्रोम की पाइपिंग टाइप्स मिल जाएगी जो लुक को काफ़ी एनहेंस कर रही है। नीचे भी मिल जाएगी और यहाँ पे आपको ना फॉग लैम्प्स नहीं मिलेंगे, और फॉग लैम्प्स इसमें आप लगवा भी नहीं सकते। बाकी यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाएंगे, ये हाई बीम का काम करेंगे, लो बीम का, और ये आपके इंडिकेटर हो जाते हैं, ये आपके हेलोजन रहेंगे। इंजन की बात करोगे तो इसके अंदर 1.2 लीटर का इंजन मिलता है, और जो इसका गियर बॉक्स है, ट्रांसमिशन है, वो AGS वाला है। चलो साइड में आते हैं, तो ये रहेगी इसकी साइड की प्रोफाइल। अब कलर तो ऑब्वियसली ये प्यारा ही है। साइड प्रोफाइल में हमें क्या कुछ मिल जाता है, तो यहाँ पे आप देखोगे तो सिल्वर आपको जो बेसिकली क्रोम की लाइनिंग है ना, ये मिल जाती है। पिलर्स इसके ब्लैकआउट हो जाते हैं, ये बी पिलर ब्लैकआउट है, ए पिलर ब्लैकआउट है, और ये इसके ORVM जिस पे आपको इंडिकेटर मिल जाएगा। अब इसको अगर आप लॉक करोगे, चाबी कुछ ऐसी है, ये आप लॉक कर दो और ये अनलॉक कर दो, तो इसके अंदर ऑटो फोल्ड ORVM नहीं मिलते, लेकिन इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल ये रहेंगे।
ये कुछ इसके व्हील्स हैं, जैसे कि मैंने बताया डायमंड कट अच्छे लग रहे हैं। अपोलो का टायर है 195 55 आर 16 प्रोफाइल के साथ। तो ये हो जाता है इसका साइड। अब डोर हैंडल्स की बात करोगे तो रिक्वेस्ट सेंसर और ये क्रोम मिलती है इस पर, चारों ही डोर्स पे क्रोम मिल जाएगी। बाकी पूरा लुक ये हो जाता है। ऊपर की तरफ आपको एक एंटीना मिलेगा जो रेगुलर एंटीना है, और ये स्पॉइलर हो जाता है। जो रूफ है ना इसकी, वो स्लांटेड है पीछे की तरफ, तो बहुत ही स्पोर्टी कार लगती है ये देखने में। अब ये है इसका रियर का लुक। भाई रियर के लुक में क्या मिल जाएगा बेसिकली आपको, ये है क्रोम, ठीक है, पूरी मिल जाएगी। यहाँ पे नीचे की तरफ कैमरा है, टोयोटा की बैजिंग है, ये वाइपर हैं, डिफोगर्स, हाई माउंट स्टॉप लैंप, और इधर वॉशर भी मिल जाता है। जी की बैजिंग मिल जाएगी और Glanza ऑब्वियसली। चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं इसके अंदर, वन टू थ्री फोर, और यहाँ पे लाइट्स मिल जाएंगी जो एलईडी के अंदर हैं। नीचे रिफ्लेक्टर्स हैं। और बूट स्पेस की बात करोगे तो 318 लीटर का बूट स्पेस है इसके अंदर, जिसमें कि यहाँ पे आपको ये रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएगा और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्विच। ऊपर की क्लैडिंग हो गई और ये है इसका बूट स्पेस। पीछे यहाँ पे आपको एक लाइट भी दे रखी है और जो स्पेयर व्हील है वो एक साइज़ छोटा मिलेगा, जनरली हर कार में ही मिलता है वो। तो ये आपका 185 प्रोफाइल का हो जाएगा, 15 इंच का। और ये की शेल्फ है जो आपको मिलेगी ही मिलेगी इस वेरिएंट में। अब अंदर चलते हैं और रियर की ट्रिम देखते हैं। तो भाई ये है इसकी रियर की ट्रिम। अब यहाँ पे पता है एक पॉजिटिव साइड्स क्या हो जाती है, इसका जो इंटीरियर है ना वो डुअल टोन के अंदर, जैसे कि बीज एंड ब्लैक कलर, ये आपका लेदर का पार्ट है। और जैसे हम मारुति में देखते हैं तो वहाँ पे ना ब्लूइश कलर होता है, तो अगर किसी को वो पसंद नहीं है ना तो वो डेफिनेटली ये वाला कलर देख सकता है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं बेटर फील देता है। यहाँ पे नीचे आपको एक पॉकेट मिल जाएगी, स्पीकर की placement, total number of speaker इसके अंदर छः मिलेंगे, जिसमें कि दो ट्विटर हो जाएंगे। और ये हैं इसकी सीट्स, ये भी डुअल टोन के अंदर हैं। ये देखो आप, black and beige, ISOFIX child mounts हो गए, जो सीट बेल्ट्स हैं थ्री पॉइंट हैं, ये और ये और वो वाली भी, और एडजस्टेबल हेड रेस्ट। तो एक अच्छी चीज़ हो जाती है इसके अंदर। बाकी यहाँ से आप इसको फोल्ड कर सकते हो, ये सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स के साथ हैं। तो चलिए ये भी एक अच्छी चीज़ है। स्पेस इसमें बिल्कुल भी कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, स्पेशियस कार है ये। और सेंटर में आप नोटिस करो तो यहाँ पे एसी वेंट्स हैं, दो सॉकेट हैं, type A and type C, ठीक है। यहाँ कोई पॉकेट नहीं है और पैसेंजर वाली साइड में आपको एक पॉकेट मिल जाती है। अब क्या है ना, इसके अंदर फैब्रिक की अपहोल्स्ट्री है जो बेसिकली सीट कवर्स हैं। अगर ये लेदर में करवाना चाहते हो तो थोड़ा सा मतलब वो शोल्डर वाले जो आते हैं ना, अब वो भी समझा देता हूँ मैं आपको। पहले फ्रंट के ट्रिम में लेके चलता हूँ।
जैसे ये है ना, यहाँ पे एयर बैग्स हैं इसके अंदर, सिक्स एयर बैग्स। तो वो आपने देखा होगा मारुति में, ये कटे वाले सीट कवर्स आते हैं ना, वो इसमें आप लगा सकते हो, तो वो ठीक रहेंगे। बाकी जो फुल वाले हैं उसमें कहीं ना कहीं ना एयर बैग कॉम्प्रोमाइज़ हो सकते हैं। ये कुछ इसकी ट्रिम है और यहाँ पे ग्लोसी ब्लैक, सारे विंडो के स्विचेस, ORVM के कंट्रोल्स, यहाँ पे क्रोम के अंदर ये लेदर हो गया, प्लेसमेंट हो गई नीचे, मतलब एक लीटर की बोतल आराम से आ जाएगी, स्पीकर, और इधर आपको ट्विटर मिल जाएगा। अब ये देखो पूरा लुक अंदर का, अंदर डुअल टोन के अंदर होने की वजह से ना अच्छी लग रही है ये। और जो सीट्स हैं ये हाइट एडजस्टिंग हो जाएंगी आपकी, यहाँ से आप कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली। बाकी यहाँ से बोनट और यहाँ से फ्यूल लिड खुल जाएगी। इधर आपको स्पेस है, यहाँ पे traction, idle start stop, engine start stop button और ये हेडलाइट लेवलिंग का। यहाँ पे देखो ग्लोसी ब्लैक फिनिशेस अच्छी लग रही है ना। पूरा डैशबोर्ड का जो टोन है ना वो थ्री टोन में है, ग्लोसी ब्लैक, बीज कलर, ये आपका मैट ब्लैक के अंदर, तो एक काफ़ी अच्छा लुक मिल जा रहा है इसमें। सीट्स कंफर्ट हैं। तो ये रहेगा भाई पूरा का पूरा लेआउट, ट्रिपल टोन जैसे कि मैंने आपको बताया। यहाँ पे आपको ये स्टीयरिंग व्हील हो जाता है जो डी कट है, लेकिन ये लेदर रैप्ड नहीं है यार, इस प्राइस सेगमेंट में होना चाहिए था, थोड़ा सा यार इंप्रूव <laughs> करो। बाकी यहाँ पे आप नोटिस करोगे सारे टेलीफोनिक कंट्रोल हो गए, इधर आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाएंगे स्टीरियो के। यहाँ से आवाज़ बढ़ाना, कम करना, चेंज करना, गाना चेंज करना, म्यूट करना। क्रूज़ कंट्रोल नहीं है, क्रूज़ कंट्रोल इस वेरिएंट में आना चाहिए, चाहे वो मारुति हो चाहे वो टोयोटा हो। बाकी यहाँ पे आप बात करोगे ये कंट्रोल्स होगा इसके वाइपर के, इधर आपको ऑटो हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। इस गाड़ी के अंदर ऑटो हेडलैम्प्स मिलते हैं, जो एक अच्छी चीज़ हो गई है। बेसिकली जब आप इसको ना ऑटो पे कर दोगे और जैसे ही आपका अंधेरा मतलब होगा तो बेसिकली लाइट जल जाएगी। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देखना, आ, ये आपको रिफ्लेक्शन दिखाई दे रहा है लाइट का, तो भाई ये ऑटो पे डालते ही ना, क्योंकि यहाँ पे इस समय थोड़ा सा अंधेरा सा हो रखा है, तो ये ऑटोमेटिक जल गए। तो एक अच्छी चीज़ हो गई। फिलहाल इसको कर देते हैं नॉर्मल ऑफ। बाकी ये इसका एनालॉग रहेगा जिसमें कि आरपीएम मीटर 8000 तक किया है, और इसी के नीचे आपको टेम्परेचर वो मिल जाएगा गोज, इधर आपको फ्यूल गोज मिल जाएगा, और 220 तक की स्पीड लिमिट है। मीटर देखने में प्यारा लग रहा है। बाकी इसके अलावा कोई अलग से इसमें लाइट्स वगैरह नहीं है। बाकी इसके अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे ट्रिप की इन्फॉर्मेशन हो गई, फ्यूल इकोनॉमी हो गई, और यहाँ से आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। ये इसके लेआउट्स हैं, टाइम वाइम और वो सब चीज़ें, तो ये कंप्लीट हो जाता है। स्टीयरिंग जो है इसका टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों है, इसे आप नीचे भी कर सकते हो और भाई आगे पीछे भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली। तो ये भी एक अच्छी चीज़ हो जाती है। अब यहाँ पे आप नोटिस करो, ये सात इंच के डिस्प्ले है इसके अंदर। इस डिस्प्ले की सबसे प्यारी बात यह है कि इसके अंदर एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले वायरलेस चल जाता है, तो इससे अच्छा क्या ही हो सकता है। ये आप फिनिशेस देखो, और यहाँ पे भी आप फिनिशेस देखो क्लोज से। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है इसके अंदर, जो बेस वेरिएंट से ही है। इधर ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट है, यहाँ पे एक आपको टाइप ए का सॉकेट मिल जाएगा। किसी को अगर वायरलेसली नहीं चलाना तो भाई यहाँ से चला लो इसको और इससे आपका फ़ोन भी चार्ज हो जाएगा। बाकी यहाँ पे स्पेस है, ट्विन कप होल्डर्स है और ये है सबसे क्लासिक चीज़, इसके अंदर आपको भाई ऑटोमेटिक वेरिएंट है, ये बेसिकली ऑटोमेटिक मिल जाता है। एक बार ड्राइव मोड पे डालो और नीचे आप देखो कोई भी क्लच नहीं है, यहाँ पे डेड पेडल दे रखा है। सिर्फ आपको क्या करना है भाई, रेस देनी है और ब्रेक दबाना है, रेस देनी है और ब्रेक दबाना है। ये पैर आपका बिल्कुल फ्री रहेगा। ये आपका हो गया हैंड ब्रेक। इधर आपको यहाँ पे आर्मरेस्ट मिल जाएगा जो स्लाइडिंग है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ हो गई। और स्पेस भी इसके अंदर आपको ठीक मिल जाता है, इनफ रहता है ये स्पेस आपकी लीड वीड रखने के लिए, इस तरह की चीज़ें रखने के लिए, और भी कुछ रख लो जो जो भी चाहो। बाकी यहाँ पे आप देखो तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है। ओवरऑल लेआउट तो प्यारा है ही। यहाँ पे आप नोटिस करो तो यहाँ पे कोई टिकट होल्डर नहीं है, मेरे हिसाब से होना चाहिए था। ये आपकी लाइट्स हैं, हेलोजन के अंदर हैं, इनको आप आफ्टर मार्केट एलईडी करवा सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको एक मिरर मिल जाएगा और ये आपको डे नाइट आईआरवीएम मिलता है जो मैनुअल है, ऑटोमेटिक होता तो और भी अच्छी बात होती। अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात, इसका इंजन 1.2 लीटर का इंजन है और पावर कितनी प्रोड्यूस करता है तो 89 bhp, प्रिसाइजली बताऊंगा तो 88.50 है, लेकिन ठीक है यार राउंड ऑफ 89 बोल दो, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने का। और 113 Nm का टॉर्क है, मतलब इस गाड़ी के हिसाब से अगर बात करोगे तो खींचने में कोई दिक्कत नहीं आने की है, पांच जने भी बैठ जाएंगे तब भी कोई दिक्कत परेशानी इसमें नहीं आने की है। अब सबसे अच्छी जो प्लस पॉइंट है ना टोयोटा का, वो मुझे क्या लगता है, यहाँ पे तीन साल की वारंटी मिलती है और एक लाख किलोमीटर तक, जो आपकी आ, मतलब बेन ऑन रोड प्राइस के अंदर ही मिल रही है। तो एक ये प्लस पॉइंट हो जाता है। इसके अलावा थोड़ा सा जो लुक है ना उसको कंपैरेटिवली मारुति से देखोगे तो इसको थोड़ा सा और ज़्यादा स्पोर्टी कर रखा है। जैसे फ्रंट देख लोगे आप, ठीक है, तो वो थोड़ा सा बेटर लगता है कंपैरेटिवली उसके। और एज सच तो खैर उसकी सिस्टर ही है ये <laughs> बाकी तो आ, कुछ एज सच है नहीं। अब बात आती है सेफ्टी की, तो सेफ्टी के अंदर भाई सिक्स एयर बैग्स मिल जाते हैं, जो सबसे अच्छी बात है। कर्टेन एयर बैग हो जाते हैं, साइड एयर बैग हो जाते हैं जो सीट पे होते हैं, और आगे दो डैशबोर्ड पे भी एयर बैग मिल जाएंगे। ईएसपी मिल जाएगा, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाएगा, आइसोफिक्स मिल जाएंगे, reverse parking camera, reverse parking sensors. Old stock पे क्या डिस्काउंट मिल रहे हैं, तो भाई अगर ओल्ड स्टॉक अगर आपको कहीं से लेना हो और आपको वो तेईस चौबीस वाला चक्कर नहीं पालना और गाड़ी चाहिए, क्योंकि फ़र्क तो ऐसा कुछ आता नहीं है, तो भाई आप डेफिनेटली ले सकते हो और भाई डिस्काउंट का फ़ायदा उठा सकते हो। डिस्काउंट का फ़ायदा उठाना भाई हर किसी का एक अधिकार है, मिल रहे हैं तो भाई उठा लो, इससे अच्छा मौका कहाँ मिलेगा। मतलब किसी भी गाड़ी पे जहाँ पे अगर आपको मिल रहे हैं ना, ऐसा नहीं है कि मैं आपको ये दिखा रहा हूँ तो यही, मतलब मैं तो सिर्फ एक गाइड कर रहा हूँ आप लोगों को कि भाई इस पे मिल रहे हैं, उस पे मिल रहे हैं, जिन जिन पे मिल रहे हैं, और जिस भाई को जो जान सी जो जोन सी गाड़ी लेनी है वो ले सकता है। बाकी बात रही इस गाड़ी की ना, तो ये गाड़ी मेरे हिसाब से तो बस बेस्ट है। ऑलरेडी मैं भी बलेनो ही चला रहा हूँ तो मुझे तो पसंद ही है गाड़ी ये वाली। तो भाई ये था एक वीडियो लेके इसको Glanza को। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक शेयर एंड SUBSCRIBE कर देना। बाकी मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में, आप लोग अपना ध्यान रखो, टेक केयर, बाय बाय।